हेलो जी, नमस्ते, नमस्कार, सत श्री अकाल, वणक्कम, जय जनेन्द्र, आदाब, बड़ों को मेरा सादर प्रणाम, छोटों को मेरा ढेर सारा प्यार। कैसे हो आप सभी? होप आप सब भी बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने कामों में व्यस्त होंगे। तो आज अभी दोपहर का टाइम है और यहाँ पे मैं कुछ जायकेदार नाश्ता बनाने वाली हूँ जो बहुत ही डिफरेंट है। तो नई नई डिशेस बनाना मुझे बहुत अच्छा लगता है, सो मैंने इसको ट्राई करने जा रही हूँ। ये फर्स्ट टाइम मैं बनाने जा रही हूँ। इसको आप स्टोर करके भी रख सकते हैं, सुबह शाम की चाय के साथ भी आप इसको खा सकते हैं।
तो
चलिए वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, कंटिन्यू बने रहिए और आप भी इस रेसिपी को देखिए और अच्छा लगे तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
यहाँ पे मैंने ले लिया है कढ़ाई, उसमें लिया है ऑयल। अब इसमें मैं हल्दी और पिसी हुई लाल मिर्च पाउडर इन सबको डाल के अच्छे से इसका बस कच्चापन दूर हो जाए इतना ही भुनना है। उसके बाद यहाँ मैंने पहले से ही मूंगफली को भून के पीस लिया था, तो इसको लिया है। एंड यहाँ पे मैंने नारियल सूखा हुआ उसको भी मिक्सी में अच्छे से पीस लिया है। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से 10-15 मिनट जब तक इनका कच्चापन ना दूर हो जाए इतना पीस मतलब भून लूँगी, सॉरी। उसके बाद मैंने थोड़ा सा गरम मसाला लिया है और नमक तो अपने स्वाद अनुसार ले सकते हैं। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब चलिए यहाँ पे मैं आटा तैयार कर लेती हूँ। तो मैंने मैदा और बेसन इक्वल क्वांटिटी में ही लिया है। बेसन भी मैंने दो कटोरी ली है और मैदा भी मैंने दो कटोरी लिया है। उसके बाद अजवाइन और यहाँ पे मैं गरम तेल ले रही हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं गरम लेकिन हल्का ही गरम रिफाइंड ऑयल लिया है। इससे ये बहुत ही क्रिस्पी बन जाएंगे। और फिर स्वादानुसार नमक लिया है और थोड़ी सी हल्दी ली है। अब इन सबों को अच्छे से मिक्स करूँगी और हल्का गर्म पानी से इनको तैयार करूँगी डो बनाने के लिए। तो यहाँ पे डो मेरा हो चुका है रेडी। तो चलिए अब इसको जल्दी से बना लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने रिफाइंड ऑयल गरम करने को रख दिया है। अब यहाँ पे छोटी-छोटी बॉल लेनी है और इसको इस तरीके से मैंने बेलना शुरू कर दिया है।
यहाँ पे मैंने जो मिक्सर रेडी किया था उसको लिया है और अब इनको चारों साइड से इस तरीके से मैं इसको फोल्ड कर दे रही हूँ। ये देखिए, और इन चारों को अच्छे से फोल्ड करने के बाद ये फ्राई करने के लिए बिल्कुल रेडी हो जाएगा। और इसमें मैंने पानी का भी यूज़ किया है, मैदा और पानी को का मैंने घोल बना लिया था। तो यहाँ पे मैं पानी लगा रही हूँ क्योंकि जब मैं इसको रोल करूँगी ना तो इससे ये फटेगा नहीं और अच्छे से इसमें चिपक जाएगा। तो इस तरीके से थोड़ा सा मैंने प्रेस कर लिया है और ये देखिए बिल्कुल बन के रेडी हो चुका है। तो इसी तरीके से बारी बारी मैंने सारे रोल्स को बनाया है और बना के रेडी कर लिया है। यहाँ पे मैंने सारे रोल्स रेडी कर लिए हैं। अब बारी आती है इनको फ्राई करने की। पहले ही मैंने रिफाइंड ऑयल को गर्म करने के लिए रख दिया था। उसके बाद इनको बिल्कुल ही लो फ्लेम पे मुझे फ्राई करना होगा, तभी ये बहुत ही क्रिप्स क्रिस्पी बनने वाले हैं। तो चलिए इनको इस तरीके से फ्राई कर लेते हैं।
तो यहाँ मेरा नाश्ता हो चुका है रेडी। और ये देखिए कितना खस्ता बना है, ये देखिए। तो अगर ये मेरा वीडियो Blog आप सभी को पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सॉरी मेरे वीडियोस को लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो सब्सक्राइब कीजिएगा एंड अपने प्यारे प्यारे कमेंट्स कीजिएगा। और आप सब भी ये नाश्ता बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो Blog में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए।